नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं flexon syrup के बारे में, फ्लेक्सन सस्पेंशन के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे, इस्तेमाल करने का तरीका जानेंगे और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों flexon syrup आता है अरिस्टो कंपनी का, इसका एमआरपी है बत्तीस रुपये, साठ एम एल की बॉटल है ये और इसमें सॉल्ट है ibuprofen एंड paracetamol. Ibuprofen इसमें सौ एम जी है और paracetamol इसमें है एक सौ बासठ पॉइंट पाँच एम जी, पाँच एम एल अगर आप देते हो बच्चे को तो। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसका उपयोग दर्द और बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है, बच्चों के दर्द और बुखार को ठीक करने के लिए किया जाता है। ये टैबलेट में भी आती है, तो अगर बड़ों को देना है तो टैबलेट फॉर्म आती है फ्लेक्सन के नाम से, तो वो दी जा सकती है। इसका उपयोग बच्चों को अगर बुखार है बहुत ज़्यादा या फिर दर्द है, दर्द आप जैसे कि आँख, नाक, कान, गले में कोई भी दर्द है, अंदरूनी कोई भी दर्द है उसमें दे सकते हैं। साथ ही साथ सिर में दर्द, बदन दर्द और हाथ पाँव में दर्द होना या फिर कोई चोट लग गई है बच्चे को उसमें दर्द है बहुत ज़्यादा या फिर सूजन आ गई है, उस कंडीशन में इसको दिया जा सकता है। बहुत तेज़ बुखार है बच्चे को, चाहे वो मलेरिया का बुखार हो, चाहे टाइफाइड का बुखार हो, किसी भी प्रकार का बुखार हो, वायरल बुखार हो, उसको उतारने के लिए इसको दिया जाता है। साथ में एंटीबायोटिक भी दिया जाता है ताकि बुखार जो है वो जड़ से ठीक हो जाए या फिर कोई इन्फेक्शन है अंदर तो वो भी ठीक हो जाए। ठीक है, तो दर्द और बुखार के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो इसकी जो डोज़ होती है वो बता देता हूँ। इसको पाँच पाँच एम एल दिया जाता है, दिन में तीन बार भी बताया जा सकता है या फिर दो टाइम। अब उम्र की बात आती है, कितनी उम्र के बच्चे को पाँच एम एल देना है। तो अगर बच्चा देखिए इसमें जो है paracetamol वन सिक्सटी टू है, टू वन पॉइंट फाइव है, तो आप दो तीन साल का बच्चा है तो पाँच एम एल दे सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं देना है बिल्कुल भी, क्योंकि इस दवाई का नुकसान भी हो सकता है, रिएक्शन भी हो सकता है, एलर्जी भी हो सकती है, तो डॉक्टर की सलाह के साथ में ही देना है। अगर बच्चा कम एज का है, ठीक है, तो भी डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा। डॉक्टर के चेकअप के बिना इसको बिल्कुल भी नहीं दिया जाता है, ना ही देना चाहिए, अपनी मर्ज़ी से कभी भी नहीं देना चाहिए। और ख़ास करके ओवरडोज़ तो नहीं देनी चाहिए, क्योंकि ओवरडोज़ नुकसान कर जाती है, क्योंकि इसमें paracetamol है और ibuprofen है, तो दोनों ही नुकसानदायक होते हैं अगर उसको ज़्यादा मात्रा में दिया जाए।
तो जितना आपको डॉक्टर बताए, जितना बच्चे का वेट होगा, एज होगी, उसका वज़न कितना है, उसकी उम्र कितनी है, उसके हिसाब से इसकी डोज़ को बताया जाता है। जैसे दुबला पतला बच्चा है तो उसे कम डोज़ बताई जाती है, हेल्दी बच्चा है तो उसे उसी प्रकार से डोज़ बताई जाती है और साथ में इसके एंटीबायोटिक दिया जाता है। तो सब कुछ चेक करके डॉक्टर फिर ही इसकी डोज़ को कंफर्म बताते हैं। मैंने आपको रफली बता दिया है, नॉर्मली बता दिया कि इतनी दी जा सकती है, लेकिन डॉक्टर की सलाह के साथ में। अगर आप वैसे देना चाहते हैं बिना डॉक्टर की सलाह के, तो जो फार्मासिस्ट है जहाँ से आप इसे परचेस करोगे उसको एक बार ज़रूर पूछ लेना, अपनी मर्ज़ी से बिल्कुल भी नहीं देना, ठीक है। तो इसको तीन दिन से लेकर एक हफ़्ते तक दिया जा सकता है, लेकिन जैसा कि मैंने कहा है अभी आपके डॉक्टर बोल देंगे तभी। एक दो दिन तो आप दे सकते हैं, जैसे कि आज दे दिया कल दे दिया, बुखार नहीं ठीक हो रहा है तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा, ठीक है। और इसको जो लेने से नुकसान होते हैं, इसको देने से अगर बच्चे को उल्टी होती है, घबराहट होती है, या फिर पूरे शरीर में दाने निकलते हैं, खुजली होने लगती है, या फिर फेस पे स्वेलिंग आ जाती है, फेस सूज जाता है, भूख कम लगती है, या फिर घबराहट होने लगती है बच्चे को, या उल्टियाँ होने लगती हैं, तो आप इसे तुरंत बंद करके आप पहले ही डोज़ में अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम लगती है तो बाद में नहीं देना, तुरंत डॉक्टर के पास जाना और उनको बताना कि ऐसी प्रॉब्लम है, तो वो आपको ज़रूर कोई सोल्यूशन बताएंगे और कोई दवाई लिख के देंगे, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।